होती हैं उनको ग्राफिकल मेथड से किस तरह से प्रूफ किया जाएगा। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं मोशन की तीन कौन कौन सी इक्वेशंस हैं। सो यहाँ पर हमें दिया है there are three equations of motion. Motion की टोटल तीन इक्वेशन होती हैं, इसमें तीनों इक्वेशंस यहाँ पर दी गई हैं। ये वाली है हमारी फर्स्ट इक्वेशन, ये वाली है सेकंड इक्वेशन और ये वाली है थर्ड इक्वेशन। फर्स्ट वाली इक्वेशन को कहा जाता है equation of velocity time relation और सेकंड वाली इक्वेशन को कहा जाता है equation of position time relation. इसी तरह से थर्ड वाली इक्वेशन को कहा जाता है equation of position velocity relation. अब इन तीनों इक्वेशंस के जो नाम दिए गए हैं इनको भी याद रखना आपके लिए जरूरी है, क्योंकि क्वेश्चन पेपर में जो क्वेश्चन आएगा वो इस तरह से तो आएगा नहीं कि prove first equation of motion. Question आएगा कुछ इस तरह से, prove equation of velocity time relation. अगर आपको नहीं पता है वेलोसिटी टाइम रिलेशन वाली इक्वेशन कौन सी है तो आप कौन सी इक्वेशन को प्रूव करके आएंगे। हो सकता है आप इसको प्रूव करके आ जाएं, इसको करके आ जाएं या इसको, यानी कि गलती करने के चांसेस हैं। तो आप इन तीनों इक्वेशंस के जो नाम है इनको जरूर याद रखें। अब ये तीनों इक्वेशन कहां से आई, कैसे बनी, इसको समझते हैं नेक्स्ट पेज से। ग्राफिकल मेथड से हम इन तीनों इक्वेशंस को करेंगे प्रूव। सो फर्स्ट इक्वेशन को नेक्स्ट पेज से स्टार्ट करते हैं। So first equation of motion, जिसे equation of velocity time relation भी कहा जाता है, इसको प्रूव करते हैं ग्राफिकली। सो हमें ये ग्राफ दिया गया है वेलोसिटी टाइम ग्राफ, और वेलोसिटी टाइम ग्राफ पर जो स्लोप होता है, ये जो स्लोप है ए बी, ये क्या शो करेगा, एसेलरेशन को। सो यहां पर लिखा है slope of velocity time graph, जो भी ये स्लोप है ए बी, इसके इक्वल में लिख देते हैं, ये है ए बी, ये क्या शो करता है, एसेलरेशन को। सो यहां पर आगे लिख देंगे इक्वल्स टू में एसेलरेशन। अब इस ग्राफ में कुछ लाइंस हम ड्रॉ करेंगे। जो हमारा ए बी स्लोप है, बी पॉइंट से हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे टाइम एक्सिस पर। ये हमने ड्रॉ कर दी इस पॉइंट को, जहां पर भी ये टाइम एक्सिस पर टच होती है, इस पॉइंट को कुछ भी नाम दे देंगे, ये ए बी, इसको दे देते हैं सी। इसी तरह से ए पॉइंट से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे बीसी पर, ये हमने ड्रॉ कर दिया बीसी, इस पॉइंट को नाम दे देंगे हम डी। अब जो भी ऑब्जेक्ट है उसकी वेलोसिटी ए पॉइंट पर क्या होगी, ए पॉइंट पर होगी इनिशियल वेलोसिटी यानी कि यू, और जो बी पॉइंट है, बी पॉइंट कहां पर वेलोसिटी शो कर रहा है, यहां पर, इस पॉइंट पर जो ये वेलोसिटी वाली एक्सिस है, इस पॉइंट पर कितनी वेलोसिटी होगी, इस पर होगी फाइनल वेलोसिटी यानी कि वी। अब यहां पर ध्यान से सुनो, जो हमारा बीई है, एडी है और ओसी है, ये एक दूसरे के पैरेलल भी हैं, ये तीनों लाइंस, और एक दूसरे के इक्वल भी हैं। इसी तरह से OA और CD ये दोनों भी एक दूसरे के पैरेलल भी हैं और इक्वल भी हैं। अब बात आती है जो स्लोप होता है ग्राफ में, ये है स्लोप ए बी। स्लोप किसके इक्वल होता है, स्लोप का फॉर्मूला होता है स्लोप इक्वल्स टू में राइस अपॉन रन, यानी कि स्लोप कितना उठा हुआ है और कितनी दूर तक उठा हुआ है। सो यहां पर स्लोप क्या है हमारा, स्लोप है ए बी। स्लोप के लिए लिख देते हैं हम यहां पर ए बी।
इक्वल्स टू में राइज, स्लोप का राइज कहां से कहां तक हुआ है। तो देखो ये है स्लोप, ये कहां से उठा है, डी पॉइंट से बी तक उठा है, तो इस राइज की जगह पर हम लिख देंगे बी डी, ये आ गया बी डी और अपॉन में रन, जो इसका ओरिजिनल पॉइंट ए है, यहां से कितनी दूर तक उठा हुआ है, यहां से ए से लेके डी तक उठा हुआ है, सो रन की जगह पर आ जाएगा हमारा ए डी। अब जो ये लाइन बी सी है, बी सी किन दो लाइन से जुड़ के बना है, यहां पर लिखता हूं मैं बी सी इक्वल्स टू में बी सी दो लाइन से जुड़ के बनी है, बी डी प्लस में डी सी या फिर लिख सकते हैं सी डी, तो इसमें लिख देता हूं मैं बी डी प्लस में सी डी। ये दोनों अगर ऐड हो जाती हैं तो ये बी सी के इक्वल हो जाती हैं। आप देख सकते हैं ये बी डी प्लस में सी डी पूरी लाइन बी सी बनाती है। अब यहां से हमारे यहां पर बी डी दिया गया है तो बी डी की वैल्यू फाइंड करेंगे, यानी कि सी डी को इस तरफ ले आएंगे। इस तरफ सबसे पहले क्या है बी सी, और दूसरी तरफ से आया यहां पर प्लस का सी डी है, इस तरफ आगे हो जाएगा माइनस का सी डी और इक्वल्स टू में B D as it is. जो भी हमारी ये बी डी की वैल्यू आई है इसको हम पुट कर देंगे इस वाली इक्वेशन में बी डी की जगह पर। सो इस साइड में A B as it is और इक्वल्स टू में बी डी, बी डी की जगह पर लिखूंगा मैं बी सी माइनस सी डी, तो इस बी डी की जगह पर आ गया हमारा बी सी माइनस में सी डी और अपॉन में A D as it is. अब यहां पर वैल्यूज पुट करते हैं। ए बी हमारा क्या होगा, ए बी स्लोप क्या शो करता है, एसेलरेशन को, और एसेलरेशन का सिंबल होता है स्मॉल ए, सो एसेलरेशन की जगह पर आ गया हमारा स्मॉल ए। इसी तरह से बी सी ग्राफ में देखेंगे बी सी हमारा क्या है, बी सी है इसके ओ ई के पैरेलल और इक्वल, तो ओ ई यहां पर शो करता है फाइनल वेलोसिटी यानी कि वी को, सो बी सी की जगह पर लिख देंगे हम we minus में सी डी। सी डी क्या होगा हमारा, ये है सी डी, सी डी किसके पैरेलल है, ओ ए के, तो ओ ए यहां पर शो करता है इनिशियल वेलोसिटी यानी कि यू, तो सी डी की जगह पर आ जाएगा यू और अपॉन में ए डी, ए डी की जगह पर क्या आएगा, ये है ए डी, ये इक्वल है ओ सी के, और ओ सी क्या शो करता है, इस साइड में क्या, इस साइड में क्या चीज बढ़ रही है, टाइम, तो ओ सी को हम शो करेंगे टाइम यानी कि टी से, जो ए डी के इक्वल है, तो ए डी की जगह पर आ गया टाइम। अब इसको रीअरेंज करने पर बन जाएगी हमारी मोशन की फर्स्ट इक्वेशन यानी कि वेलोसिटी टाइम रिलेशन। जो हमारा यहाँ पर डिनोमिनेटर में टी है इसको इस साइड ले जाएंगे, यहाँ पर ये डिवाइड में है, इस साइड आके हो जाएगा मल्टीप्लाई में, तो इस तरफ आके हमारा क्या हो जाएगा ए टी, टी ए में मल्टीप्लाई हो जाएगा और इक्वल्स टू में v minus u as it is आ जाएगा। अब यहाँ पर हमें v की वैल्यू फाइंड करनी है तो माइनस you को लेके जाएंगे इस तरफ, इस तरफ सबसे पहले क्या है ए टी है, ए टी और जो माइनस you, ये माइनस you इस साइड जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस का यू और इक्वल्स टू में बचेगा यहाँ पर सिर्फ v। अब इसको हम पलट के लिख देंगे सिंपल, हमारी इक्वेशन इस तरफ है v, तो इसको हम लिख सकते हैं v इक्वल्स टू में u plus में ए टी। बस हमने इसको पलट दिया है, जो v इस साइड में था इसको कंप्लीट इस साइड लेके आ गए और v plus A T, sorry u plus A T जो था इस साइड आ गया। यही है हमारी मोशन की फर्स्ट इक्वेशन। इसको हमने यहाँ पर प्रूव किया है ग्राफिकल मेथड, पूरा कॉन्सेप्ट हो गया हमारा कंप्लीट फर्स्ट इक्वेशन से रिलेटेड।
अब नेक्स्ट पेज पर प्रूव करेंगे मोशन की सेकंड इक्वेशन को। उसके लिए आपको याद रखना है मोशन की फर्स्ट इक्वेशन को। इसका यूज करेंगे हम सेकंड इक्वेशन को प्रूव करने में। सो, अब है सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन, जिसे equation of position time relation भी कहा जाता है। इसको हम बिल्कुल सेम ग्राफ से प्रूव करेंगे जिसका यूज हमने मोशन की फर्स्ट इक्वेशन को प्रूव करने के लिए यूज किया था। सो, ये ग्राफ वही है बिल्कुल वेलोसिटी टाइम ग्राफ, जिसमें बिल्कुल सेम स्लोप हमें ए बी दिया गया है। इसके अलावा हमने यहाँ पर बी ई, बी सी और ए डी इन लाइंस को कंस्ट्रक्ट किया है जैसा हमने फर्स्ट इक्वेशन में किया था। अब जो ये स्लोप दिया गया है हमें ए बी, इस स्लोप के नीचे का एरिया, इसका नीचे का एरिया होगा ये वाला। इस वाले पार्ट के एरिया को क्या कहा जाता है? डिस्टेंस या फिर डिस्प्लेसमेंट। हम मोशन स्ट्रेट लाइन में पढ़ रहे हैं। स्ट्रेट लाइन में मोशन जब होता है तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों इक्वल होते हैं। सो इस वाले पार्ट का एरिया क्या होगा? डिस्टेंस या फिर कह सकते हैं डिस्प्लेसमेंट। अब ये कौन सा एरिया है? ओ ए बी सी। इस वाले पार्ट को हम कहेंगे ओ ए बी सी। तो डिस्प्लेसमेंट किसके इक्वल होगा? Area of O A B C. ये क्वाड्रिलेटरल हो गया या फिर कह सकते हैं ट्रेपेजियम हो गया हमारा ओ ए बी सी। ये हमारा ट्रेपेजियम ओ ए बी सी दो फिगर से मिलके बना है। एक तो इसमें आता है ये वाला ट्रायंगल जिसको मैं अभी शेड कर रहा हूं, और इसमें आता है ये वाला एक रेक्टेंगल जिसको नीचे की तरफ यहाँ पर शेड किया गया है। अगर हमें इस ट्रेपेजियम ओ ए बी सी का एरिया फाइंड करना है तो हमें क्या करना होगा? रेक्टेंगल का एरिया प्लस में ट्रायंगल का area. So area of O A B C equals to में हो जाएगा एरिया ऑफ रेक्टेंगल। इस वाले रेक्टेंगल, कौन सा रेक्टेंगल है ये? A O C D. Area of rectangle A O C D और प्लस में area of this triangle. Triangle कौन सा है? ए डी बी। तो प्लस में area of triangle A D B, ये ट्रायंगल का सिंबल है। अब यहाँ पर साफ-साफ लिखा गया है area of O A B C होता है डिस्प्लेसमेंट, तो area of O A B C की जगह पर मैं लिख सकता हूं डिस्प्लेसमेंट का सिंबल जो होता है स्मॉल एस इक्वल्स टू में area of rectangle A O C D. इस वाले रेक्टेंगल का एरिया, रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है? लेंथ मल्टीप्लाई में ब्रेथ। सो लेंथ है यहाँ पर ओ सी और ब्रेथ है यहाँ पर ओ ए। तो area of rectangle A O C D की जगह पर मैं लिख सकता हूं ओ सी मल्टीप्लाई में ओ ए। उसके बाद ये वाला प्लस का सिंबल एज it is आ जाएगा। अब हमें लिखना है एरिया ऑफ ट्रायंगल एडीबी। इस वाले ट्रायंगल, ट्रायंगल एडीबी, इसका एरिया क्या होगा? ये क्या है? राइट एंगल ट्रायंगल है, और राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया होता है वन बाई टू मल्टीप्लाई में बेस मल्टीप्लाई में परपेंडिकुलर। सो यहां पर आ जाएगा वन बाई टू मल्टीप्लाई में बेस। बेस क्या है ट्रायंगल का? ट्रायंगल का बेस है एडी। सो ये आ गया हमारा एडी मल्टीप्लाई में परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर क्या है यहाँ पर? ये है बीडी। सो ये आ जाएगा यहाँ पर बीडी। अब यहाँ पर जो हमारी लाइन है ये बीसी, ये बीसी लाइन है, तो मैं बीसी को किस तरह से लिख सकता हूँ? बीसी इक्वल्स टू में बीसी दो लाइन से जुड़ के बनी है, एक तो बीडी और प्लस में सीडी। ये कंप्लीट लाइन बन जाएगी अगर बीडी और सीडी को हम ऐड कर दें। सो बीसी इक्वल्स टू में क्या हो जाएगा?
बी डी प्लस में सी डी। अब यहाँ पर भी बी डी दिया गया है तो इस बी डी की वैल्यू फाइंड करेंगे। बी डी की वैल्यू का फाइंड करने का मतलब होगा प्लस सी डी को हम इस साइड भेज दें। सो इस साइड में पहले से ही है यहाँ पर बी सी और दूसरी साइड से प्लस वाला सी डी इस साइड आएगा तो ये हो जाएगा माइनस का सी डी और इक्वल्स टू में रहेगा यहाँ पर B D as it is. अब जो ये वैल्यू आई है बी डी की, इसको हम पुट कर देंगे इस इक्वेशन में बी डी की जगह पर। सो हमारी ये वाली इक्वेशन एज it is आएगी, यहाँ तक सिर्फ बी डी की जगह पर हम लिख देंगे बी सी माइनस में C D. S equals to में ओ सी मल्टीप्लाई में ओ ए प्लस में one by two A D into में बी डी। बी डी की जगह पर क्या लिखूंगा मैं, बी सी माइनस में सी डी। सो ये आ गया बी सी माइनस में सी डी, ठीक है। अब जो भी हमें ये टर्म्स दी गई हैं इनकी वैल्यू पुट करते हैं। सो एस इक्वल्स टू में ओ सी, ओ सी क्या है ग्राफ में देखेंगे, ये है ओ सी, ओ सी क्या है टाइम। सो ओ सी की जगह पर हम लिख देंगे टी मल्टीप्लाई में ओ ए। ओ ए क्या है, ये है ओ ए, ये है इनिशियल वेलोसिटी यानी कि you. सो ओ ए की जगह पर आ जाएगा you plus में one by two as it is. अब आता है ए डी। ए डी क्या है, ए डी यहां पर आप देख सकते हो ए डी इक्वल है ओ सी के, और ओ सी और ए डी दोनों क्या है, ये है टाइम। सो ए डी की जगह पर आ गया टी फॉर टाइम। उसके बाद है बी सी माइनस में सी डी। बी सी क्या है, बी सी आप यहां पर देख सकते हो बी से लेके सी तक ये इक्वल होगा ई ओ के या फिर ओ ई के इक्वल होगा बी सी। और ये क्या है, यहां पर ये है फाइनल वेलोसिटी, ये भी फाइनल वेलोसिटी होगा। बी सी क्या हो गया हमारा फाइनल वेलोसिटी यानी कि वी और माइनस में सी डी। सी डी क्या होगा, सी डी यहां पर आप देख सकते हो ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट हमारा यहां पर ओ ए के इक्वल है और ये है initial velocity u. So V C D की जगह पर आ जाएगा यू। अब हमें यूज करना है फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन को। फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन क्या थी हमारी, v इक्वल्स टू में u प्लस में ए टी। यहां से हम v माइनस you find करेंगे। यहां पर आप देख सकते हैं ना v माइनस you है तो u को इस साइड में ले आएंगे, ये यहां पर v एज it is, दूसरी साइड में यहां पर u प्लस में है, इस तरफ आके हो जाएगा माइनस में u equals to a t as it is. अब जो हमारी v माइनस you, यहां पर भी v माइनस you पे ये फर्स्ट इक्वेशन से है, v माइनस you की वैल्यू आ गई हमारी ए टी। इस v माइनस you की जगह पर हम ए टी लिख सकते हैं। सो यहां पर ये इक्वेशन एज इट इज आएगी, सिर्फ v माइनस you की जगह पर आ जाएगा ए टी। सो यहां पर मैं लिखता हूं s इक्वल्स टू में u और t को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा यू टी प्लस में वन बाई टू टी और v माइनस you की जगह पर आ जाएगा ये वाला जो v माइनस you है इसकी जगह पर आ जाएगा ए टी। सो ये आ गया ए टी, ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। अब हमारी इक्वेशन फाइनली बन चुकी है, second equation of motion, s equals to में यू टी प्लस में one by two A T को टी में मल्टीप्लाई करेंगे, टी से टी मल्टीप्लाई होगा तो हो जाएगा t square, a as it is आ जाएगा। सो ये आ जाएगा ए टी स्क्वायर। यही होती है हमारी सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन।
बिल्कुल सिंपल है, जो भी स्लोप दिया गया है उसके नीचे का एरिया हमें फाइंड करना है और उसके अलावा दो चीजें आपको ध्यान रखनी है कि BD को हमने किस तरह से लिखना है और फर्स्ट इक्वेशन का हमें किस तरह से इसमें यूज करना है, v minus you की जगह पर हमें पुट करना है at, तो हमारी second equation of motion easily prove हो जाएगी। सो, अब है थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन जिसे equation of position velocity relation भी कहा जाता है। इसमें भी हम बिल्कुल same graph velocity time graph का यूज करेंगे जिसमें वही हमें स्लोप दिया गया है A B. So area under slope, जैसा कि सेकंड इक्वेशन में बताया गया था, स्लोप के अंडर का ये वाला एरिया होता है डिस्प्लेसमेंट। सो बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट रहेगा, area under slope equals to displacement और equals to area of O A B C. ये वाला फिगर कौन सा है हमारा, ओ ए बी सी, इसका एरिया होता है डिस्प्लेसमेंट। हम सेकंड इक्वेशन की तरह ही ओ ए बी सी इसी फिगर का एरिया फाइंड करेंगे लेकिन डिफरेंट फॉर्मूले के साथ। ये हमारा फिगर ओ ए बी सी ये क्वाड्रिलेटरल है और किस तरह का क्वाड्रिलेटरल है, इसमें दो पैरेलल साइड्स हैं, ओ ए और बी सी पैरेलल साइड्स हैं, यानी कि ये हो गया ट्रेपेजियम। सो इस पर एरिया ऑफ ट्रेपेजियम का फॉर्मूला लगा देंगे। सो यहाँ पर लिखा है area of trapezium O A B C. इस वाले ओ ए बी सी ट्रेपेजियम का फॉर्मूला क्या होगा, फॉर्मूला होता है वन बाई टू मल्टीप्लाई में sum of parallel sides multiply में एल्टीट्यूड। सो फॉर्मूला बनेगा हमारा वन बाई टू मल्टीप्लाई में सम ऑफ पैरेलल साइड्स। जो हमारी पैरेलल साइड्स हैं बी सी और ओ ए एक दूसरे के पैरेलल हैं, इन्हीं का हो जाएगा सम। तो मल्टीप्लाई में करके लिखना है हमें, तो ये है बी सी मल्टीप्लाई में ओ ए, तो यहाँ पर लिख देता हूं बी सी सॉरी प्लस में ओ ए, सम होता है, मल्टीप्लाई नहीं आएगा, सम आएगा। और मल्टीप्लाई में होगा एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड होता है जो पैरेलल लाइंस होती हैं उनके बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस, और वो क्या है यहाँ पर ओसी, ये इन दोनों लाइंस पैरेलल लाइंस के बीच का डिस्टेंस है, दूरी है, तो ये आ जाएगा ओसी मल्टीप्लाई में ओसी। ये हो गया ओ ए बी सी ट्रेपेजियम का फॉर्मूला। सो इस वाले फिगर ओ ए बी सी इसका एरिया क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट, तो इसकी जगह पर मैं लिख सकता हूं डिस्प्लेसमेंट यानी कि स्मॉल एस इक्वल्स टू में one by two as it is multiply में बी सी, बी सी की वैल्यू क्या होगी, ओ ई हमारा है वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी, तो बी सी भी इसके इक्वल और पैरेलल है, तो ये भी हो जाएगा फाइनल वेलोसिटी यानी कि वी। तो इस बी सी की जगह पर मैं लिख देता हूं वी, उसके बाद प्लस में ओ ए, ओ ए क्या है हमारा, ये है ओ ए, ये है हमारी इनिशियल वेलोसिटी यानी कि यू, से ये आ गया यू, और मल्टीप्लाई में ओ सी, यहाँ पर ओ सी है हमारा टाइम इंटरवल, सो यहाँ पर ओ सी की जगह पर, इस वाले ओ सी की जगह पर आ गया स्मॉल टी। सो इस इक्वेशन को प्रूव करने से पहले हमें जाना होगा फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन पर, और फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन क्या होती है, तो यहाँ पर मैंने पहले से ही लिख लिया है by first equation of motion. First equation of motion क्या होती है, v equals to में u plus A T. यहां से हम t की वैल्यू फाइंड करेंगे और t की वैल्यू को इस t की जगह पर पुट कर देंगे। सो t की वैल्यू फाइंड करेंगे तो u और at जो है उनको लेके आएंगे इस तरफ, इस तरफ पहले से ही है हमारे पास v, अब प्लस का u इस साइड आके हो जाएगा माइनस का u, और जो a t के साथ मल्टीप्लाई में है, ये a multiply में है t के साथ, अगर इसको इधर भेजेंगे तो ये हो जाएगा डिवाइड में a। सो t की वैल्यू जो ये हमारी आई है, इसको हम पुट कर देंगे इस वाली इक्वेशन में t की जगह पर। सो इस इक्वेशन को यहाँ पर लिखते हैं, इक्वेशन है हमारी s equals to में वन बाई टू मल्टीप्लाई में v plus में u multiply में t, t की वैल्यू हम पुट करेंगे ये इस t की जगह पर आ जाएगा हमारा v minus you upon में a। सो ये आ गया v minus you upon में a। अब बिल्कुल सिंपल है, इस इक्वेशन को हमें सिर्फ सोल्व करना है, हमारी थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन हो जाएगी प्रूव। सो आगे करते हैं, s इस साइड में एज it is रहेगा, s equals to में वन को हम, वन को हम v plus you में मल्टीप्लाई कर देंगे तो v plus you ही रहेगा, कोई डिफरेंस नहीं आएगा। तो ऊपर वाला ऊपर वाली वैल्यूज क्या आएंगी हमारी v plus u multiply में v minus u, तो ये आ गया v plus में u multiply में v minus में u, और अपॉन में नीचे कौन कौन सी वैल्यूज हैं यहाँ पर, यहाँ पर है टू और a, ये दोनों क्या है आपस में मल्टीप्लाई का साइन लगा हुआ हर जगह, तो टू और a आपस में हो जाएंगी मल्टीप्लाई, ये आ जाएगा टू ए। अब जो ये टू ए यहाँ पर डिवाइड में है, इसको लेके जाएंगे इस साइड, इस साइड आगे हो जाएगा मल्टीप्लाई, इस साइड क्या है s, s को टू ए में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा two A S equals to में। अब ऊपर हमारा v plus u, v minus u, ये हमारी एक आइडेंटिटी बनती है, मैथ में आपने पढ़ा होगा a plus b और a minus b अगर मल्टीप्लाई में हो तो वो हो जाते हैं a square minus b square. तो यहाँ पर v plus में u, v minus में u, ये दोनों क्या है आपस में मल्टीप्लाई में है, तो इनका क्या हो जाएगा v square minus में u square हो जाएगा। तो ये आ गया v square minus में u square, यही होगी हमारी थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन, या फिर हम रीराइट कर देते हैं इसे, v square minus u square को लिख देते हैं इस साइड में v square minus में u square equals to में टू ए एस। ये हो गई हमारी थर्ड इक्वेशन यहाँ पर प्रूव। फाइनली चैप्टर का लास्ट कॉन्सेप्ट आता है डिस्टेंस और speed of a circular path. अगर कोई ऑब्जेक्ट किसी सर्कुलर पाथ पर मूव कर रहा हो तो डिस्टेंस और स्पीड किस तरह से मेजर किए जाएंगे। सो मान लीजिए ये एक सर्कुलर पाथ है जिसका सेंटर O है और इसका रेडियस दिया गया है स्मॉल r। अगर कोई ऑब्जेक्ट इस पॉइंट से चलना स्टार्ट करता है, यहां से चल के वो घूम के वापस यहीं पर आ जाता है, एक चक्कर पूरा कंप्लीट कर लेता है, तो उसने कितना डिस्टेंस कवर किया आप देख सकते हैं। अगर कोई ऑब्जेक्ट यहां से इसके आउटर पाथ पे से चला है तो ये क्या है, सरकमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल। और सरकमफ्रेंस क्या होता है, यानी सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला क्या होता है, वही होगा डिस्टेंस। सो सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला होता है टू पाई are, और पाई की वैल्यू क्या होती है, अगर क्वेश्चन में पाई की वैल्यू नहीं दी गई है तो हम यूज करेंगे ट्वेंटी टू बाई में सेवन। एक चक्कर लगाने में उसने डिस्टेंस कवर किया है टू पाई आर, ये हो जाएगा डिस्टेंस। अब बात आती है स्पीड की। मान लीजिए उसने एक चक्कर लगाने में यहाँ से यहाँ वापस आने में टाइम लगा दिया स्मॉल टी, तो स्पीड क्या होगी? स्पीड क्या होता है? स्पीड इक्वल्स टू में distance upon time. So speed equals to distance. Distance cover किया उसने टू पाई आर, कितने टाइम में कवर किया, अपॉन में आ जाएगा टी। ये हो जाएगी इस ऑब्जेक्ट की स्पीड जिसने टाइम टी में एक चक्कर इसका सर्कुलर पाथ का कंप्लीट किया।